दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों, आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, Today Breaking News के रूप में। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। दोस्तों, एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं जो आपने इससे पहले शायद ही कभी सुनी होगी। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों, मोदी के मंत्री प्रताप सारंगी के पास न उनका मकान है और न उनका खुद का परिवार। जी हां दोस्तों, उड़ीसा के बालासोर लोकसभा सीट से चुनाव जीत करके आए प्रताप चंद्र सारंगी को भी narendra modi सरकार में मंत्री बनाए गए हैं। इन्हें राज्य मंत्री का प्रभार मिला है। एकदम साधारण वेशभूषा और सामान्य जीवन वाले प्रताप सारंगी चुनाव जीतने के बाद भी काफी चर्चा बटोर रहे हैं। प्रताप चंद्र सारंगी जो बालासोर से बीजेपी के नवनिर्वाचित सांसद है, उन्हें उड़ीसा का मोदी भी कहा जाता है। आपको बता दें कि मोदी जब भी उड़ीसा आते हैं तो सारंगी से जरूर मुलाकात करते हैं। सारंगी ने इस बार लोकसभा चुनाव में उड़ीसा के बालासोर से जीत हासिल की है। इसमें बीजू जनता दल के रविंद्र कुमार जैन को बारह हजार नौ सौ छप्पन वोट से हराया है और लोग उन्हें उड़ीसा का मोदी भी कहते हैं। सारंगी कई सालों से समाज सेवा में लगे हैं। उन्हें शादी भी नहीं की। वे रामकृष्ण मठ के साधु बनना चाहते थे। इसके लिए वे कई बार मठ भी गए थे, लेकिन जब मठ वालों को पता लगा कि उनके पिता नहीं हैं तो और उनकी मां अकेली हैं, तो मठ वालों ने उन्हें मां की सेवा करने को कहा। पिछले साल ही उनकी मां का देहांत हो गया था। आपको बता दें, सिर्फ पैसों से चुनाव लड़ने की मिथल को गरीबी और ईमानदारी से ध्वस्त करने वाले प्रताप सारंगी ने उस दौर में जब पॉलिटिक्स को पैसे वाले अपने पॉकेट में लेकर के चलते हैं, करोड़ों खर्च कर अरबों कमाने का जरिया बना चुके राजनीति के प्रताप सारंगी कई वर्षों से सादगी के हस्ताक्षर बने हुए हैं। भगवा झंडा थाम करके प्रताप सारंगी दो बार उड़ीसा विधानसभा चुनाव में लड़े थे। न गाड़ी थी और न पुलिस की फोर्स। टूटे हुए मकान में अकेले रहने वाले प्रताप सारंगी साधु बनने चले थे, मगर सियासत की जिंदगी के साधक बनाकर उन्हें रख दिया। जी हां दोस्तों, आज के समय में लोग नेता इसीलिए बनते हैं ताकि वो ज्यादा से ज्यादा वीवीआईपी कल्चर का उपयोग कर सकें। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी का वेबसाइट हैक हो चुका है। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बीजेपी के। प्रधानमंत्री मोदी के शपथ ग्रहण समारोह के बीच दिल्ली बीजेपी की वेबसाइट हैक हो चुकी है। हैकर्स ने वेबसाइट के तमाम पेज बदल दिए हैं और उसकी जगह बीफ आइटम, बीफ लीडरशिप जैसे तमाम ऐड कर दिए हैं। वेबसाइट के होम पेज पर पार्टी के इतिहास को बदल करके हैकर्स ने इसकी जगह बीफ आइटम के नाम का एक नया पेज जोड़ दिया है। वेबसाइट हैक होने के थोड़ी देर बाद यह डाउन हो गया। हालांकि कुछ देर बाद दिल्ली बीजेपी की वेबसाइट बीजेपी की आधिकारिक वेबसाइट पर रीडायरेक्ट कर दी गई।
दिल्ली बीजेपी की वेबसाइट खोलने पर बीजेपी की आधिकारिक वेबसाइट खुलने लगी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के कुछ दिन पहले ही बीजेपी की वेबसाइट भी हैक हो चुकी है। बीजेपी की वेबसाइट हैक होने के बाद डाउन हो गई थी। आपको बता दें कि चुनाव के ठीक पहले ही बीजेपी की आधिकारिक वेबसाइट bjp.org.com हैक होने के बाद उसे गूगल सर्च करने पर अंग्रेजी में वी विल बैक सून लिख देकर आ जाता था। बीजेपी की वेबसाइट हैक होने के बाद उस पर कई आपत्तिजनक सामग्रियां देखी गई है। हालांकि बाद में साइट डाउन हो गई और रेयर पर मैसेज दिखाने लगा। वेबसाइट की हैकर्स होने के बाद उसे ठीक करने के लिए कई दिन लग गए थे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, पश्चिम बंगाल में जय श्री राम का घमासान जारी, दीदी के सामने फिर लगे नारे। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव संपन्न होने के बाद भी पश्चिम बंगाल में जय श्री राम का घमासान थमता नहीं नजर आ रहा है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के सामने फिर से नारेबाजी हुई। narendra modi लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले रहे थे। वहीं दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री धरने पर दे रही थी। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री के सामने एक बार फिर से जय श्री राम के नारे लग गए हैं। भाजपा कार्यकर्ताओं के नारे लगाने पर ममता बनर्जी अपने वाहन से नीचे उतरी और उत्तरी 24 परगना में दौरान ममता बनर्जी का काफिला गुजरने के दौरान कुछ लोग जय श्री राम के नारे लगा रहे थे। इसके बाद उन्होंने कहा है कि नारे लगाने वाले लोग बाहर से आए और भाजपा के लोग हैं। उन्होंने कहा है कि ये लोग अपराधी हैं और मुझे गाली दे रहे हैं। उन्होंने दावा किया है कि ये पश्चिम बंगाल के नहीं है। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही जैसा चुनाव प्रचार के दौरान हुआ था, ममता बनर्जी उसे अपने धरने के लिए रवाना हो गई थी। गौरतलब है कि चुनाव प्रचार के दौरान 4 मई को पूर्वी मिदनापुर जिले में चंद्रका कस्बे के समीप ममता बनर्जी का काफिला गुजर रहा था। तीन भाजपा कार्यकर्ताओं ने ममता बनर्जी के काफिले के सामने जय श्री राम के नारे लगा दिए। इससे खफा ममता बनर्जी ने अपना वाहन रुकवा करके नीचे उतर आई। ममता बनर्जी ने नारे लगा रहे लोगों से कहा कि मुझे गाली देने की हिम्मत तुम्हें कैसी हुई। पुलिस ने तीनों लोगों को गिरफ्तार कर लिया था। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री narendra modi और भाजपा अध्यक्ष amit shah के बीच उस घटनाक्रम के बाद उसकी प्रत्येक जनसभा में जय श्री राम का नारा लगाया गया और ममता बनर्जी को गिरफ्तार करने की भी चुनौती भी दी गई। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर दोस्तों, यदि आप वाईफाई चलाते हैं तो आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी होगा। जी हां दोस्तों, इंटरनेट के इस दौर में यह हमारी दैनिक जिंदगी का एक अभिन्न अंग बन चुका है। घर हो, हॉस्पिटल हो, कहीं भी इसकी मौजूदगी में काफी दिक्कत होने लगती है। ऐसे में टेलीकॉम कंपनियां ने भी आगे आने की होड़ लगी हुई है। जब कभी हमारे फोन के इंटरनेट खत्म हो जाता है तो हम दूसरे से हॉटस्पॉट के जरिए इंटरनेट शेयर कर लेते हैं। लेकिन अब कहा जा रहा है कि उपभोक्ता जल्द ही किसी भी टेलीकॉम कंपनी के वाईफाई हॉटस्पॉट से इंटरनेट कनेक्ट कर सकेंगे। अगले महीने जून में आप किसी भी टेलीकॉम कंपनियों से वाईफाई हॉटस्पॉट से कनेक्ट कर सकेंगे, भले ही आप उस कंपनी का ग्राहक हो या नहीं हो। कहा जा रहा है कि सरकार की ओर से वाईफाई हॉटस्पॉट की इंटरएबिलिटी की हरी झंडी दिखा दी गई है। दरअसल टेलीकॉम कंपनियां पूरे देश में हॉटस्पॉट वाईफाई लगा रही है। आपको बता दें कि सुरक्षा कारणों के चलते ही इसे लेकर के अभी तक मंजूरी नहीं मिली थी। अब किसी भी कंपनी का ग्राहक दूसरी कंपनी के वाईफाई हॉटस्पॉट से जुड़ सकेगा। इससे टेलीकॉम कंपनियों के नेटवर्क से बोझ कम हो जाएगा। सबसे खास बात यह होगा कि ग्राहकों को हर बार यूजर नेम पासवर्ड नहीं बदलना होगा। दोस्तों आपको बता दें कि आखिर हॉटस्पॉट होता क्या है। जी हां दोस्तों, हॉटस्पॉट एक फिजिकल लोकेशन होता है जहां लोग इंटरनेट सर्विस प्रोसेसर के कनेक्ट राउंड के साथ वायरलेस लोकेशन एरिया नेटवर्क से इंटरनेट का उपयोग कर सकते हैं। हॉटस्पॉट प्राइवेट या पब्लिक हो सकता है, जैसे कि सार्वजनिक जगहों, हॉस्पिटल, होटल जैसे शॉप, हवाई अड्डे पर भी लगे होते हैं। कई कंपनियां सार्वजनिक हॉटस्पॉट ओपन नेटवर्क पर अपने मुफ्त वायरलेस एक्सप्रेस प्रदान करती है, जबकि कई जगह पैसे देकर के ये सर्विस मिलती है। इंटरनेट हर जगह आम आदमी की जरूरत बन चुका है। ऐसे में टेलीकॉम कंपनियां अपने सब्सक्राइबर बेस और प्राइवेट को ज्यादा बढ़ाने के लिए नए नए तरीके अपना रही है। आपको बता दें कि एक रिपोर्ट के अनुसार एयरटेल वाईफाई जोन सर्विस के जरिए वेबसाइट 500 लोकेशन पर वाईफाई हॉटस्पॉट से कनेक्ट हो सकते हैं। एयरटेल सब्सक्राइबर के लिए यह सेवा मुफ्त होगी। वे सब्सक्राइब प्लान के मुताबिक अपना यह लाभ उठा सकते हैं। एयरटेल ने इस लोकेशन के डिलीट को शेयर कर दिया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, ईरान और भारत के रिश्ते में पड़ी दरार, चबहार बंदरगाह पाकिस्तान को सौंपा। जी हां दोस्तों, अमेरिकी प्रतिबंध से परेशान ईरान भारत की मुश्किलें बढ़ा सकता है। ईरान के विदेश मंत्री जवाद जफीर ने पिछले सप्ताह पाकिस्तान का दौरा किया है। रिपोर्ट के मुताबिक जफीर ने ईरान के बंदरगाह चबहार को पाकिस्तान में चीन द्वारा विकसित किए जा रहे ग्वादर बंदरगाह को जोड़ने की प्रस्ताव कर दिया है। भारत ने ईरान के इस बंदरगाह पर भारी भरकम निवेश किए हैं। इस बंदरगाह पर भारत के लिए खास राजनीतिक महत्व है, क्योंकि इसमें भारत के बिना पाकिस्तान की सीमा से गुजरे अफगानिस्तान और पश्चिमी एशिया तक पहुंच हो जाएगी। पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह को चीन के नियंत्रण देने के बाद यह चबहार बंदरगाह का महत्वपूर्ण और बढ़ जाता है। ईरान के इस बंदरगाह द्वारा पाकिस्तान के लिए खोलने की वजह भारत का ईरान से कच्चा तेल लेना और देना और अमेरिका का समर्थन करने से हो सकता है। ग्वादर बंदरगाह से जोड़े जाने के बाद पाकिस्तान और चीन का चबहार बंदरगाह पर प्रभाव पड़ेगा। ग्वादर बंदरगाह चीन की ग्रिस्टी ऑफ पल्स की नीति पर हिस्सा है, जिसके तहत वह भारत के आसपास राजनीतिक पूंजियों का विकास करने के लिए यह हुआ है। आपको बता दें कि मई 2016 में ईरान, अफगानिस्तान और भारत में त्रिपक्षीय चबहार समझौता किया था। 4 नवंबर 2018 को यूएई में ईरान पर आर्थिक प्रतिबंध सौंप दिए थे, जिसके बाद से ये भारत के ईरान से तेल आयात के लगा, लिए लगातार कटौती करनी शुरू कर दी थी। यह प्रतिबंध अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के ईरान के साथ हुए परमाणु समझौते को रद्द करने के छह महीने बाद लागू किया गया था। आपको बता दें कि अमेरिका ने भारत समेत छह देशों को दो मई तक तेल आयात की छूट दी गई थी। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, कानून मंत्री के लिए तीन तलाक बिल पास कराना होगा बड़ी चुनौती। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार के नए कानून मंत्री के सामने सबसे बड़ी चुनौती होगी मुस्लिम महिलाओं को सुरक्षा दिलाने के लिए तीन तलाक बिल को पास कराने की। यह अभी अध्यादेश के रूप में लागू है। नए सरकार में कानून मंत्री के सामने देश की व्यवसाय करने की सरलता की रेटिंग को बढ़ाने की जिम्मेदारी भी होगी। गत वर्ष 2018 में भारत के इस रैंकिंग को तेईस से बढ़ाकर के सतहत्तर पर आ गया था। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस न्यायालयों के मुकदमों के निपटारे करने के लिए कम समय करने की रेटिंग होगी। इसमें अनुबंध और सिविल वादों को निचली अदालतों से निपटारा शामिल होगा। मुकदमों में लगने वाला समय देश के कुछ समय कम हुआ है, वह समय अब 180 दिन के आसपास आ गया है, जबकि विकसित देशों में यह समय 90 दिन ही है। नए मंत्री के सामने इस समय को कम करने की बड़ी चुनौती होगी। इसके अलावा उच्चतम न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति के लिए बनाए गए कानून एजेंसियों को पुनर्जीवित करने के लिए चुनौती भी सरकार के सामने होगी। 2015 में इसे सुप्रीम कोर्ट ने निरस्त कर दिया था। कानून मंत्री के सामने सुप्रीम कोर्ट और कुछ हाई कोर्ट के बेंचें स्थापित करने के प्रस्ताव पर विचार करना भी होगा। बेंच की मदद करने वाले हाई कोर्ट में इलाहाबाद हाई कोर्ट सबसे आगे है। इसके लिए आंदोलन भी चलाए गए थे। वहीं देश के चारों ओर कोने में सुप्रीम कोर्ट की बेंचें स्थापित करने का मामला सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ के पास लंबित है, लेकिन इसमें सरकार के पक्ष रखना और यह देखना होगा कि सरकार इसमें क्या रुख अपनाती है।